दोस्तों नमस्कार, आज हम आपसे चर्चा करेंगे NAC द्वारा उठाए गए कदमों के बारे में जो कि EPS 95 पेंशनर्स के पक्ष में उठाए गए हैं। और आपको आज मैं दिखाने वाला हूं कि किस तरह से जो NAC है वो सतत रूप से प्रयासरत है EPS 95 पेंशनर्स की मांगों को पूरा करने के लिए। जैसा कि आपको पता है कि 30 अप्रैल 2019 को मध्य इंदौर में मध्य प्रदेश में जो है EPS 95 पेंशन धारकों का एक मूक मोर्चे का भी आयोजन किया गया था, उसके बारे में भी आपसे चर्चा करेंगे। और सोशल मीडिया के हवाले में आपको और कुछ भी update जो है अभी भी NAC का जो प्रयास है करीब 135 दिनों से वो सतत रूप से जारी है, उसके बारे में भी मैं आपसे आज डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं अपने सामने एक आपको दिखा रहा हूं जो update है उसके हवाले में आपको बता दूं कि NAC के हवाले राष्ट्रीय संघर्ष समिति NAC के आंदोलन कार्यक्रम के अनुसार माननीय कमांडर अशोक राउत राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में दिनांक 30/4/2019 को इंदौर में EPS 95 के पेंशन धारकों का EPF कार्यालय इंदौर पर मूक मोर्चा का आयोजन सफलतापूर्वक संपन्न किया गया है। 400 से अधिक जो है EPS पेंशन धारकों का सहभाग रहा है उसमें, और इसी प्रकार के मोर्चा आंदोलन प्रदर्शन मध्य प्रदेश के सभी जिलों में संपन्न करवाने का भी संकल्प किया गया है। पेंशन धारकों की मांगों के संदर्भ में माननीय कमांडर साहब के नेतृत्व में NAC के पदाधिकारियों माननीय श्री अमरदीप मिश्र क्षेत्रीय भविष्य निर्वाहक निधि आयुक्त आरपीएफसी इंदौर के साथ चर्चा व दिया गया NAC की ओर से ज्ञापन भी दिया गया है। EPS 95 पेंशन धारकों की भावनाओं को EPF मुख्य कार्यालय यानी EPFO मुख्य कार्यालय दिल्ली तक पहुंचाने व मध्य प्रदेश के राज्य परिवहन इंदौर से संबंधित EPS 95 पेंशन धारकों की शिकायतों को निपटारे के लिए भी दिया गया क्षेत्रीय जो है आयुक्त को आयुक्त ने आश्वासन जो है इसके रिगार्डिंग दिया हुआ है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अगर बात की जाए माननीय कमांडर अशोक राउत जी राष्ट्रीय अध्यक्ष के मुख्य मार्गदर्शन के साथ ही श्री बीरेंद्र सिंह राजावत राष्ट्रीय महासचिव श्री महेश सता सातोड़िया प्रदेश सचिव श्री राम नरेश सिंह भदौरिया और संभागीय अध्यक्ष श्री रामचंद्र यादव वरिष्ठ NAC के सभी ने जो है मार्गदर्शन किया। बोला राणा महाराष्ट्र से पदा पधारी श्रीमती शोभा ताई आर आरएस अध्यक्ष महिला फ्रंट उषा ताई राउत माननीय कमांडर साहब की धर्मपत्नी और सरिता नारखेड़े श्री बी एस नारखेड़े कार्यकारिणी सदस्य राधेश्याम पंचाल संभागीय उपाध्यक्ष उज्जैन श्री जगदीश श्रीवास्तव जिला उपाध्यक्ष उज्जैन श्री गोपाल शर्मा NAC नेता व श्री गजानन जो है निमगावरकर वकर। NAC के नेता की विशेष उपस्थिति में कार्यक्रम के सफल आयोजन के लिए मुख्य आयोजक श्री महेश सतोड़िया, प्रदेश सचिव श्री राम नरेश सिंह भदौरिया और संभागीय अध्यक्ष श्री रामचंद्र यादव, वरिष्ठ NAC नेता श्री कैलाश राठौर, श्री दिनेश पटेल, श्री राम राजन सागर व इंदौर टीम के सत सत नमन। तो आप देख सकते हैं इस चीज़ को यहाँ पर इंग्लिश रूप में भी ट्रांसफ़र ट्रांसलेट किया गया। तो ये आप देख सकते हैं, ये NAC के द्वारा जो है प्रयास सतत रूप से जारी है EPS 95 pensioners के फेवर के लिए, जिसमें मांग अभी भी वही है, सात हज़ार पाँच सौ रुपये प्लस मासिक होना चाहिए, प्लस डीए होना चाहिए और मेडिकल होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं, अब मैं आपको कुछ पिक्चर्स दिखा रहा हूँ जो तीस अप्रैल को हुआ था। उसके बाद फिर मैं आपको और अन्य जो है अभी का सतत रूप से जो NAC के द्वारा प्रयास किया जा रहा है वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से अभी एक सौ पैंतीसवें दिन भी जो है प्रयास NAC का जारी है। तो मैं आपको पहले पिक्चर्स दिखाता हूँ उस दिन के आंदोलन की। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, कुछ पिक्चर्स मैं आपको दिखा रहा हूँ जो कि उस दिन के NAC के कार्यक्रम की हैं। और आप देख सकते हैं कि NAC और EPS 95 pensioners की जो मांगे हैं उस पर प्रयास में कोई किसी प्रकार का आप देख सकते हैं कमी नहीं किया जा रहा। बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बातों को सरकार और EPFO तक पहुंचाने का जो काम NAC के द्वारा और EPS 95 pensioners द्वारा किया जा रहा है वो अत्यंत सराहनीय है। आप देख सकते हैं किसी भी प्रकार का जो है हिंसात्मक घटनाएं ना होते हुए भी शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातों को रखी जा रही है NAC के द्वारा, और इसमें मांग अभी भी सतत रूप से वही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, कुछ पिक्चर्स मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप कि इंदौर के EPFO कार्यालय के सामने इसे किया गया था और किस तरह से जो है एक पेंशनर्स हैं अपनी बातों को लेके बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से एक सतत रूप से उनका प्रयास जारी है, उनकी मांगे जो हैं जिसे सरकार के द्वारा अनदेखा किया जा रहा है। जैसे आप देख सकते हैं सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए लागू करो, तो ये आप देख सकते हैं कि पेंशनर्स की जो मांगे हैं और यहाँ पर जो है ज्ञापन दिया जा रहा है और ये आप देख सकते हैं। अब बात कर रहे हैं दोस्तों वर्तमान की जो अभी जो अभी भी प्रयास जो है जारी है उसका मैं आपको कुछ update दूं तो मैं आपको दिखाता हूं। उससे पहले मैं आपको कुछ अगर कमेंट्स दिखाऊं, कुछ आ, पोस्ट दिखाता हूं जिसमें कि जिससे काफ़ी अधिक जो है मोटिवेशन मिलेगा। हालांकि इतने प्रयास के बाद भी जो है NAC और EPS 95 pensioners के संघर्ष में किसी प्रकार का आप कमी नहीं पाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है, We will fight till the end for the interest of our EPS 95 pensioner demand for the minimum pension 7500 plus DA plus difference.
और यहाँ पर देख सकते हैं EPF उन्नीस सौ पंचानवे and higher pension with DA pension please join hand under one umbrella make financial trust. और इन्होंने यहाँ पर एक सजेशन जो है फाइनेंशियल ट्रस्ट के रिगार्डिंग दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं लोगों का जो कमेंट आपको मैं आपको दिखाऊंगा अभी, तो उसमें काफ़ी अधिक जो है संघर्ष के बाद भी प्रयास में और उत्साह में किसी प्रकार का वो कमी नहीं नज़र आएगा। तो आप ये देख सकते हैं कि ये चार मई का मैं आपको बुलानाड़ा आंदोलन का कुछ तस्वीरें जो है दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं किस तरह से E P S ninety five pensioners जो हैं अपनी बातों को रख रहे हैं। और ये एक सौ बत्तीसवां दिन है जो बुलानाड़ा में सतत रूप से प्रयास जो जारी है, जो आंदोलन जारी है, वो आप देख सकते हैं। एक सौ बत्तीसवें दिन का ये कुछ पिक्चर्स मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आगे बढ़ते हैं और आपको आपका latest अभी दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं एक सौ बत्तीस के बाद ये एक सौ तैंतीसवां यानी पाँच मई का जो है बुलानाड़ा आंदोलन के कुछ पिक्चर्स है। आप देख सकते हैं एक सौ तैंतीसवें दिन। आप जैसा कि देख सकते हैं हर एक दिन मतलब आप एक सौ तैंतीस दिन से सत कंटिन्यूसली जो है E P S ninety five जो पेंशनर्स हैं वो अपने प्रयास को जारी रखे हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। आगे दिखाता हूँ मैं आपको अभी latest में जो भी चल रहा है। तो ये देखिए आप, ये छः मई का है बुलानाड़ा आंदोलन एक सौ चौंतीसवां दिन। तो यहाँ पर आप एक सौ चौंतीसवें दिन पे देख सकते हैं लोग अपनी प्रयास जो है उनकी जारी है। यहाँ पर कुछ ज्ञापन दिया जा रहा है और अभी भी जो प्रयास है उसके बाद छः तारीख के बाद अगर हम सात तारीख को आपको दिखाएं तो वो तो अभी भी जो है वो प्रयास जो है जारी है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये सात तारीख का है एक सौ पैंतीसवां दिन बुलानाड़ा आंदोलन। और यहाँ पर भी जो है E P S ninety five pensioners अपनी बातों के लिए, अपने प्रयास के लिए वो सतत रूप से देख सकते हैं आप किस तरह से प्रयास उनका जारी है। तो ये आप देख सकते हैं कि सारे संघर्ष के बाद अभी तक किसी तरह का ना ही EPFO द्वारा ना ही सरकार के द्वारा किसी तरह का update आया है। हालांकि जो प्रयास है वो सतत रूप से प्रयास जारी है। तो दोस्तों ये कुछ इम्पोर्टेंट्स update थे NAC और EPS के हवाले जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी था और ये जानकारी हम आशा करते हैं आपको पसंद आई होगी। और मैं बात करूं आपको कुछ update दे दूं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने पानी के लिए व्यवस्था किया हुआ है। गर्मी में जो भी आंदोलन लोग कर रहे हैं उनके लिए तो NAC ने पानी पीने के लिए व्यवस्था भी कर रखी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये है अब रविवार बाजार के दिन NAC प्याऊ का लाभ लेते हुए महिलाएं। तो ये आप देख सकते हैं पानी का जो है वहाँ पर व्यवस्था किया गया है। और आप देख सकते हैं अब फिफ्थ मई एक सौ तैंतीस one thirty three days N S C agitation Bulanada team N S C pensioners arrange drinking water for thirsty citizen. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं every Sunday of this day of bazaar in Bulanada near the collector office. तो यहाँ पर इन्होंने पानी के बारे में बताया गया कि पानी की व्यवस्था जो है E P S N S C द्वारा किया गया है।
तो ये थी दोस्तों अभी तक की सभी अपडेट्स जो था कि अभी NAC और EPS 95 pensioners में जो संघर्ष है, जो माफ़ी चाहेंगे, जो प्रयास है उनका, वो सतत रूप से जारी है। इन सब के बाद मैं आपको बता दूं कि आप इसी तरह के अपडेट्स के लिए EPS 95 pension से रिलेटेड सभी update के लिए, सभी update के लिए आप हमारे फेसबुक पेज को भी अब लाइक कर सकते हैं, फेसबुक पेज पे भी जा सकते हैं। आपको जो फेसबुक पे जाना है और वहाँ पर ये मेंशन करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं सोशल बिकू, आप देख सकते हैं सामने की तरफ, मैं आपको दिखा दूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है सोशल बिकू। आपको फेसबुक पे जाना है और ये पेज सर्च करना है सोशल बिकू। सोशल बिकू सर्च करने के बाद आप जो है इस पेज को लाइक कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं और हमारे पास जो भी update आएगा EPS 95 और अन्य पेंशन के हवाले या EPFO के हवाले, हम आपको वहाँ पर भी आप जानकारी पा सकते हैं। तो आप फेसबुक पे जाइए और सोशल बिकू जो है आप देख सकते हैं पेज हमारा है, आप उसे लाइक ज़रूर करिएगा ताकि कोई भी update जो है हम आपसे मिस ना होने पाए और हम आपको लिए फिर से update लेके आते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नए update के साथ। अपने कमेंट, हमें अपने राय जो है, जानकारी, अपने विचार जो है वो कमेंट में देते रहिएगा। आपसे फिर मिलते हैं किसी नए update और नए इन्फॉर्मेशन के साथ अगले वीडियो में। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फिर मिलते हैं किसी नए update के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।